तो आज हम देखने वाले एक कोश्चन जिसमें बोला गया है इसी कौन सी केमिकल प्रोसेस है जिसके जरिये हम लोग उस मेटल के ऑक्सइट से उस मेटल को निकाल सकते हैं इस मेटल के ऑक्सइट से हमको धातु चाहिए तो एक ऐसी रेक्शन जो की मेटल के ऑक्सइट से हमको मेटल दे सकता है उसको बोला गया है रिडक्शन तो यहां बोला गया कि एक मेटल को निकाल जा सकता है उसके ऑक्साइट से उसके ऑक्साइट से with the help of process reduction अब reduction क्या होता है आपको पता है students आपने chapter ने पढ़ ली है अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो आपको वीडियो पहले देखने चाहिए जनरली क्या होता है loss of oxygen या gain of hydrogen को हम बोलते हैं reduction तो यहाँ पर example में दिया गया है there is HGO जो की एक solid है जैसे हम उसको heat देते हैं यहाँ पर HG जो है वो basically क्या है mercury है और उसको heat करने पर हमको simply metal अलग हो जाती है that is HG अलग हो जाता है liquid form में and oxygen gas अलग निकल जाती है तो इस तरीके से हम देखने हैं कि metal का oxide या ने कि HG का O लग गया तो आप देख पा रहे हैं कि जो HG की साथ O लग गया तो वो metal का oxide हो गया है और उससे हमने simply HG अने metal को अलग कर लिए तो इस process को बोलते हैं reduction I hope this friends आपको clear हो गया होगा अगर आपको हमाई वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या knowledge मिला तो प्लीज हमाई वीडियो को subscribe कीजिए एंड वीडियो को like जरू करें आज के लिए इतना ही Thank you